आदाब, pal pal news के न्यूज़ रूम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. खबर की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील करना चाहता हूं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। और अगर ये वीडियो आप Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook पर हमारे पेज को लाइक करना ना भूलिएगा। बढ़ते हैं खबर की तरफ। भारतीय जनता पार्टी का आंकड़ा इस बार यकीनन लोकसभा चुनाव में बढ़ा है और उसी के साथ साथ जो जीते हुए सांसद हैं उनकी भी भाषा में गति हुई है और वो गति इसलिए कि अब खुल करके वो लोग मुस्लिम सांसदों को देख करके जय श्री राम के नारे लगाने लगे हैं और अब जो इस नारे में शामिल नहीं है वो मस्जिदों को लेकर के निशाना बना रहे हैं और मस्जिदों को अब कटघरे में ला करके खड़ा कर दिया गया है। एक ऐसी ही रिपोर्ट हम लोगों के सामने आ रही है जिस पर आप लोग भी एक बार नजर डाल लीजिए। पश्चिम दिल्ली लोकसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के सांसद प्रवेश साहिब सिंह ने उपराज्यपाल अनिल बैज को पत्र लिखा है। इस पत्र में उन्होंने पश्चिम दिल्ली लोकसभा क्षेत्र में सार्वजनिक भूमि पर मस्जिदों के बढ़ते निर्माण पर जांच की मांग की है। अपने पत्र में उन्होंने लिखा है कि ऐसा देखने में आया है कि सरकारी जमीन, सड़कों, पार्कों और दूसरे अनुसूचित स्थानों का उपयोग मस्जिदों के निर्माण के लिए किया जा रहा है, जिससे आसपास रहने वाले आम लोगों को असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। सांसद प्रवेश साहिब सिंह ने कहा है कि मस्जिदों को बढ़ते निर्माण की जांच होनी चाहिए। इसके लिए उन्होंने एलजी से एक कमेटी गठित करने की मांग की है। प्रवेश साहिब सिंह ने कहा है कि इस कमेटी में एमसीडी, पीडब्ल्यूडी, एनडीएमसी, पुलिस, सिंचाई और बाढ़ नियंत्रण विभाग के प्रतिनिधि शामिल होने चाहिए। साहिब सिंह ने मांग की है कि इस मामले की जांच इलाके के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करें। प्रवेश साहिब सिंह का कहना है कि सार्वजनिक जमीनों पर बने मस्जिदों की वजह से न सिर्फ ट्रैफिक की रफ्तार धीमी हो रही है, बल्कि लोगों को भी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। एलजी को लिखे पत्र में उन्होंने कहा कि अगर इस समस्या का प्राथमिकता के आधार पर निदान नहीं किया गया तो उनके विचार से ये मामला आगे चलकर मुश्किल पैदा कर सकता है और इसे मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। प्रवेश साहिब सिंह ने कहा है कि संबंधित विभाग के अधिकारी जिन इलाकों में मस्जिद बने हैं, वहां का सर्वे करें और जिम्मेदारी अधिकारियों पर कार्रवाई की जाए। प्रवेश साहिब सिंह भाजपा के फायर ब्रांड नेताओं में से एक हैं। उन्होंने वर्तमान में नेताओं की ओर से गैर संसदीय शब्दों के इस्तेमाल लगातार बढ़ता ही जा रहा था। अब पश्चिम दिल्ली से बीजेपी सांसद प्रवेश वर्मा ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के लिए अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल किया और उन्हें आम लोगों के सामने गधा तक कह डाला था। दरअसल सांसद प्रवेश वर्मा अपने संसदीय क्षेत्र में संपर्क फॉर समर्थन कार्यक्रम के सिलसिले में पहुंचे, जहां उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के लिए गधा शब्द का इस्तेमाल कर डाला। उन्होंने कहा कि दिल्ली वालों ने बेवकूफ आदमी को चुन लिया है। जनकपुरी में पानी के मुद्दे पर लोगों को संबोधित करते हुए बीजेपी सांसद प्रवेश वर्मा ने इन शब्दों का इस्तेमाल किया था। दिल्ली में पानी की गंभीर समस्या है। सरकार से दिल्ली वालों की नाराजगी इस कदर है कि उन्हें लगने लगा है कि हमने किस गधे को चुन लिया है। जब इस बारे में और इस शब्दों के इस्तेमाल के बारे में बीजेपी सांसद से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के लिए इस तरह के शब्द नेचुरली मुंह से निकल जाते हैं। सांसद वर्मा ने कहा कि मैं जब अपने संसदीय क्षेत्र में पहुंचता हूं तो लोग पानी के लिए गुहार लगाते लगाते थक जाते हैं। दिल्ली की सरकार से पानी मांगो तो राज्य के मुख्यमंत्री दूसरे मुद्दे को लेकर धरने पर बैठ जाते हैं, तो कभी इलाज कराने को कहो तो कहीं चले जाते हैं। अगर उन्हें ठीक होना हो तो सुबह सुबह टहला करें, नहीं तो योगा किया करें। आजकल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी योगा के लिए कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री ने चुनाव से पहले वादा किया था कि दिल्ली वालों को पानी मिलेगा, लेकिन पानी तो नहीं मिला। लोग शिकायत कर रहे हैं कि पानी का बिल बहुत ज्यादा आ रहा है, पानी फ्री कर रहे हैं, लेकिन जब पानी ही नहीं है तो इस फ्री का क्या केजरीवाल लिए इस तरह के नेचुरली शब्द निकल ही जाते हैं। आपको बता दें कि प्रवेश वर्मा की सबसे बड़ी पहचान यही है कि वह दिवंगत बीजेपी नेता और दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री साहिब सिंह वर्मा के बेटे हैं। इस बार वे मेहरौली विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। वह दिल्ली बीजेपी चुनाव समिति के सदस्य भी हैं। 2009 में वे पश्चिमी दिल्ली लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना चाह रहे थे, लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिला था। हालिया मतदान से एक दिन पहले उनके समर्थकों पर वोट के बदले शराब बांटने का भी आरोप लगा था। Bureau report, Pal Pal news. तो आपने देखा कि भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद जीत करके पार्लियामेंट में पहुंचे हैं, वो खुल करके नफरत परोसने में आगे बढ़ करके आ रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी ने तो मानो जैसे निजात कर रखा है, एक से बढ़कर के एक कड़वे बोल बोलने वाले सांसदों का। 2014 में हम लोगों ने इसके कई लोगों को देखा जो खुल करके मुसलमानों के खिलाफ और मस्जिदों को लेकर के जहर उगल रहे थे। तो वहीं दिल्ली में हमने जामा मस्जिद पर देखा कि ईद के दिन किस तरह बीजेपी सांसद अपने दल बल के साथ जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर पहुंचते हैं और वंदे मातरम जय श्री राम के नारे लगाते हैं और मस्जिद के लोगों से कहा सुनी होती है। तो माहौल किस तरह खराब ये लोग कर रहे हैं वो हमें और आपको अच्छी तरह से मालूम है, जिसमें अब पूर्व मुख्यमंत्री साहिब सिंह वर्मा के बेटे भी पीछे नहीं हैं, अब वो भी खुल करके मस्जिदों को निशाना बना रहे हैं। और एक जो आंकड़ा उन्होंने कल पार्लियामेंट के दौरान पेश किया और कहा कि मस्जिदों में अवैध खनन और अवैध तरीके से मस्जिदों पर कब्जा किया जा रहा है और मस्जिद जो है वो सरकारी जमीनों पर बनाई जा रही है। ये अगर वो दावा कर रहे हैं तो उन्हें हकीकत में दिल्ली की सड़कों पर घूमने की ज़रूरत है और ख़ास करके उन जगहों पर जहां से वो खुद सांसद हैं, क्योंकि अगर आप द्वारका की बात करते हैं या नॉर्थ पश्चिम दिल्ली की बात करते हैं तो वहां पर सबसे ज़्यादा पार्कों में अगर घूमा जाएगा तो अवैध कब्जा मंदिरों के नाम पर लोगों ने कर रखा है। पर ये वो रिपोर्ट, वो आंकड़ा आप लोगों के सामने रखना नहीं चाहते और अगर सिर्फ दिखाना चाहते हैं तो मस्जिद मुसलमान और मस्जिद मुसलमान की सियासत में जितना देश को ये उलझाएंगे उतनी इनकी राजनीति में बढ़ावा होगा और राजनीति को उतना ही इनकी सम्मान दिया जाएगा। और लगातार हमने देखा है जो नरेंद्र मोदी जी हों चाहे योगी जी हों, किस तरह वो मुसलमानों के खिलाफ और खास करके मस्जिदों को लेकर के टारगेट योगी आदित्यनाथ करते रहे हैं और उन्हें उतने ही बड़े पद पर विराजमान कर दिया गया। और वही हथकंडे पर अब तमाम नेतागण निकल चुके हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है कि गिरिराज सिंह और योगी आदित्यनाथ वहां तब पहुंचे हैं जब उन्होंने एक खास समुदाय के लोगों को टारगेट किया और मस्जिदों को निशाना बनाया तो वो वहां पहुंचे। तो उस उन्हीं की राह पर प्रवेश सिंह साहिब भी निकल चुके हैं और अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वहीं जहां हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चुनाव खत्म होने के बाद एक रैली को संबोधित करते हैं और कहते हैं कि मुसल देश के माइनॉरिटी के साथ छलावा हुआ है, देश के मुसलमानों को सभी पार्टियों ने छला है और हमें इस छल को दूर करना है और उन्हें साथ लेकर के चलना है।
ये कैसा साथ, ये कैसा विकास का नारा नरेंद्र मोदी जी ने दिया है, जहां उनके नेतागण उनकी ही नहीं सुन रहे, बस अपने मुंह में जो जुबान आ गई वही बोलने में उतारू हैं और अपनी राजनीति चमकाने के लिए किसी भी हथकंडे तक उन्हें जाना पड़े वो उस हथकंडे पर जाने को तैयार हैं। तो ऐसी ही तमाम खबरों से मैं आपको रूबरू कराता रहूंगा। आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी राय जरूर दीजिएगा। शुक्रिया।